हेलो फ्रेंस आज मैं आपको राखी मेकिंग आइडिया बताऊंगी धागे से तो यहाँ पर सबसे पहले 30 इंच का मैंने दिबल यहाँ पर धागा लिया है और काट पाल लेती हूं इस तरह के से से उसके बाद यहाँ पर मैंने बीच में जो दाका है इस पर मैं मोटिया डाल दोंगी आप जितनी भी मोटिया डालना चाहते हैं डाल सप्धें है तो यहां पर मैंने मूती डाल दी है फिर यहां पर से एक धागे को उठाते हैं और जो मूती वाला धागे है ना उसके नेचे से हम धागे को डालेंगे इस तरके से और फिर उस धागे में दुबारा फसाते हुए इस तरके से उपर के तरफ को खेचिंगे और इसमें गाट मा मोती वाले धागे के अंदर से इस तरह किसे डालना है और फिर इसको भी उपर के तरफ को खेचुना है तो दो तीन बार हम इस स्टेप को फॉलो करेंगे कि इसके बाद हम मोती धाम मोती को डालेंगे और फिर हमने वही रिपीट करना है तो यहां से हम स्टेप के दागे को अंदर के तरफ को खेचेंगे किनारे से धागा आजाएगा से तरह कि गुलाई में देख省 स्रीके से दूसरे बारडी सई्ट जियार हमारा गोल तरह सबते कए अपने बच्चों के लिए घर पर राखिया बना सकती है दोए धागा इसलें सेट होगे हैं दूसरी मोती में और इस तरह के प्रोसेस को दूबारा रिपीट करेंगे को बीच वाले धागी के अंदर से डाला선 और फिर इस तरह के से किया तो बस हमें से मोतिव पर यही रिपीट करना है तो यहां पर हम आपको जूंगर के भी दिखा देती हूं इस तरह के से मोति को लेना है और धागे को इस तरह के से बीच वाले धागे की अंदर से डालना है और फिर इसके अंदर से दुबारा धागे को डालना है इस तरह के से तो यह आप अपने बच्चों को सिखाएए बहुत ही यूजेबल है झालना है करीं तुर्षें तो यहां पर हमारे सुन्दर से राखी बन के लेड़ी हो चुकी है तो यह राखियां को डिजाइन कैसे लगे हमें जरूर दाएगा थैंकि फिर बचेंगे लबावाई